हे गाईज विल्कम टू सक्सेस दिलिप में दिलिप कुमार उस्पागत है अपका इस वीडियो में तो दोस्ता एक बहुत बड़ी अपडेट है आप सभी के इंडिट के लिए एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट की तरफ से पर्मानेंट सरकारी नौकरी के लिए जबरजस्त विकिंसी निकाली गई है जो कि ओल इंडिया के के इंडिट अपलाई कर सकते हैं यह डिपार्टमेंट है भाईया जी आर एसी यानिकी गाडेन रिच्स बिल्डर्स एन इंज क्योंकि हर एक स्टूडेंट इस वेकेंसी में इस डिपार्टमेंट में जॉब करने के लिए तरफ सता है ड्रीम जॉब होती है यार आपको पता है यानि कि माजगाओं डॉक्स बिल्डर्स लिमिटेड या फिर कोचीन सी पियाड लिमिटेड बेलकुल उसी प्रकार की ये चले डीटेल में बात करते हैं आई टी आ श्टूडेंट वालों के लिए गॉल्डेन अपश्णूडी की ये फॉर्म है कैसे भरनी है और कौन सी पोस्ट रिलीज की गई है एलिजबीटी कंडिशन क्या है सेलेक्शन प्रोसेस क्या है सेलरी कितनी मिल लिवाली है सब कुछ म ध्यान पूरवक आप भी देखिएगा ताकि सारी डीटेल से आपको पता चल सके और साथ ही ये नौकरी का फॉर्म अप अराम से भर सको लेट स्टार्ट नाओ आगे बढ़ते हैं वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और हमारे टेलीग्राम चैनल को जरू जोइन कर आता है यहां पर वेकेंसी इंप्लॉइमेंट नोडिफिकेशन वेस्ट पर देख सकते हैं डेट ऑपनिंग ओन्लाइन रेइस्टेशन 20 जनवरी 2024 यानि कि आज से सुरुआत हो चुकी है और इसकी लास्ट डेट है 19 फरवरी 2024 कुछी टाइम में वेकेंसी नोडिफिकेशन आ जैनि में का नाम का पोस्ट होता है यह होता है चोर्नीमेंस से लगता है आपको क्या करने evacuation क्यों आम सबसे फिले post देखो जितने भी सारी post है वो journeyman के लिए है journeyman है structural filter सबसे फिला post है total number of post है आप से यहाँ पर देख सकते हैं 5 post जो category wise देख सकते हैं apply account कर सकता है बहुत जरूरी चीज़ ध्यान से सुनो अगर आप 10th pass किये हैं और apprenticeship किये हुए हैं तो बेशक आप form apply कर सकते हैं ध्यान रहे अगर आपने simply 10th pass कर रखे और कुछ नहीं आपके पास तो apply नहीं कर सकते हैं 10th pass करके आपने NAC, National Apprentice Certificate कर रहा है तो बेशक आप apply कर सकते हैं otherwise आपके पास ITI होनी चाहिए और ITI student को NAC यानि की apprenticeship की ज़रुरत नहीं है भईया structure fitter, fabricator, seat metal worker या फिर fitter trade के student इस form के लिपलाई कर सकते हैं तो ITI trade fitter वाले बिल्कुल फ्रेसल अपलाई कर सकते हैं कोई भी experience या फिर apprenticeship की ज़रुरत नहीं है apprenticeship सिर्फ 10th वालों के ज़रुरत है फिर है journeyman, फिर से fitter की vacancy है चार post पर, यह structure fitter था, यह सिर्फ fitter है तो इसमें भी सिर्फ fitter अपलाई कर सकता है MMTM के trade वाले candidate अपलाई कर सकते हैं या फिर weapon fitter वाले अपलाई कर सकते हैं next है post welder के लिए 5 vacancy तो इसमें welder, welder, gas and electric, TIZ welder बहुत सारे welder का structure होता है जो कि आप देख सकते हैं, pipe fitting welder हो गया fabrication welder हो गया तो यह सारे welder की पूरी family मानलो अपलाई कर सकता है इस form को फिर आपका है crane operator की vacancy यहाँ पर भी 5 post है जो कि आपका 10 pass करके आपने ITI कर रखी हो electrician trade में, ध्यान रहे जो भी आपका electrician trade है तो बिल्कुल आप सभी candidate apply कर सकते हैं तो hopefully आप electrician वालों के लिए भी vacancy है next है आपका machine operator machine operator में 4 vacancy है तो mill right mechanic या फिर mmtm बोलते हैं वो भी trade इस form के लिए apply कर सकते है next है machinist के लिए इसमें भी 4 vacancy तो machinist turner, machinist grander ये सारे trade वाले apply कर सकते हैं फिर से pipe fitter की vacancy भी या 7 post पर तो इसमें pipe fitter या फिर plumbing trade वाले यानि कि जो plumber से trade आपने कर रखी हो apply कर सकता है fitter वाले apply नहीं कर सकता five fitter वाले apply कर सकता है या फिर जो plumber में है वो apply कर सकता है journeyman में rigor की recruitment है तो rigor या फिर carpenter के trade अपलाई कर सकते हैं 5 post है उसके बाद next post है आपकी driver material handling में तो इसमें आपने diesel mechanic में कर रखी हो या फिर heavy vehicle driving का license होना चाहिए diesel mechanic, mechanic diesel trades के साथ आप अपलाई कर सकते हैं electronic mechanic की vacancy है तो ITA electronic mechanic diesel mechanic की vacancy है तो diesel mechanic, mechanic diesel या फिर mechanic diesel trade वाले के अपलाई कर सकते हैं marine diesel वाले भी, ओके तो ये सारे trade है total number of post है 50, बहतरी recruitment है almost सारे trade के लिए vacancy निकाली गई है तो मौका मत छोड़ना, बहुत दिनों की बाद vacancy निकले है सालों से हम लोग इंतजार कर रहे थे कि कभी vacancy देखने को मिली finally वो पहला आ चुका है, तो जरूर form भरें ये नहीं की सब LP में भरें, ले इसमें भी भरो job ये भी बहुत अच्छा कासा है, मैं तो LP से अच्छा job मानता हूं structure feeder की vacancies में क्या-क्या responsibility होगी आप देख सकते हैं, ये job है भाईया इसमें आपको करना क्या-क्या होगा, साब कुछ details यहां पर दी गई है okay, feeder के लिए बारे में बता गया है, फिर आपका देख सकते हैं welder के बारे में, तो जो भी आपका trade है, आप अपने wise देख सकते हैं आपको क्या काम करना पड़ेगा, जब JRC में आपको jobs लेगेगी age limit देख लो, 18 साल से लेकर 26 साल के candidate apply कर सकते हैं मज़ा आएगा apply करने में, जरूर apply करें एक जनवरी 2024 तक last day, आपकी cut-off रहेगी last day, age की cut-off है बागी बाद age में छूट सबको मिलेगी HTC वालों को 3 साल की, OBC वालों को 5 साल की और जितने भी category हैं, अंडरे जब डाले उनको अलग-अलग छूट मिलेगी PWD candidate के लिए अब जितने भी student इसमें form apply करने वाले हैं सबकी यहाँ पर 2 साल की training होगी जिसकी भी job लगेगी, 2 साल का training होगा training के दोरान, first year मैप को जो रुपे, पैसे मिलेगा न वो 24,000 परमंत मिलेगी training period में 24,000 मिल रही है सोचो कितनी अच्छी salary है second year में 26,000 परमंत दी जाएगी जब आपकी permanent jobs लगे न, तो bumper salary मिलेगी कितनी salary मिलेगी on successful completion of training then आपकी SSK grade के अनुसार start होगी जो कि आपकी semi skilled की post पर भरती जाएगी और semi skilled की भरती 1900 से लेकर 79,650 रुपे होगी approximately जब join करोगे TA, DA, HR, सब कुछ लगा के 35,000, 33,000 से लेकर 35,000 आपकी starting salary होगी बहुत सारी सुज़द हैं pucks बगरा सब कुछ आपको मिलती है तो मौका मत छोड़ना selection processor की मैं बात करूँ तो जितने भी student है जो भी qualification से आपका उनका written test and practical test याद रखना CBT online exams होगा और आपका trade test के जरी आपका selection होगा साथ में आपका PT भी होगा यहने की physical efficiency test जर्णी में में रिगर का होगा जर्णी में में आपका crane operator का होगा तो यह सारे जो trade वाले candidate है उनका यहाँ पर physical लिया जाएगा और written test ओमार बेस्ट होगा स्वरी paper pen paper based पे होगा CBT यहाँ पर नहीं होगी ध्यान रखना गाईस ओमार बेस्ट आपका यहाँ पर paper होगा और exams conduct कराए जाएगी कोलकाता और राची दो ही जगा पे तो आपको दो जगा select करना का option मिलेगा pattern of return test देख सकते हैं सब जग दो part का होगा part 1 और part 2 part 1 आपका trade से related रहेगा जो आपका trade है वो 80 marks का question आपको पूछा जगा आपको trade पता है न भईया तो आराम से यह सरकारी नोकरी आपकी है part 2 में आपका general aptitude रहेगा जैसे की general knowledge हो गया general aptitude यानि math रहेगा reasoning रहेगा mental ability वही आपका reasoning नालो numerical ability इस तरह से question रहेगी यह 20 marks का अगो total 100 of marks दो गंडे की time आपको यहां पर मिलने वाली है qualify marks overall 50% होना चाहिए आपका then exams qualify करने के बाद आप practical test में अंटर करोगे तो जो भी आपका practical test है 1 is to 5 ratio के हिसाब से यानि की vacancy का 5 गुना candidate को shortlisted किया जागा trade test के लिए तो जो भी आपका trade test है उसको clear करना होगा application processes के में बात करूँ तो इसकी form जाकर आप fill up कर सकते हैं और यह form आपको online mode करनी है online fill up करने के बाद आपको form download करनी application format बगर करके फिर आपको generative fill करके ordinary post में आपको यहां पर send करनी होगी दिये गए envelop में भी है यहांने की fill up करने के बाद download करने के बाद जो भी आपके सारे document से envelop में आपको speed post के जरी ordinary post दिया है गाई ordinary post से ही आपको mail करनी होगी यहांने की post करनी होगी application charge चुन लो जो भी candidate है अगर आप general OBCWS candidate है तो 472 रुपे application charge लगा यह कौन सा charge होता है 472 पांच सो रग देता 400 रग देता 472 पूरा लगने वाला है आपका with GST application belong STAC, PWD यह फिर जो भी internal candidate है उनके लिए कोई भी application charge यहां पर नहीं लगने वाला है बहुत अच्छी खासी recruitment है मौका मत छोड़ें link आपको description में मिल जाएगी 19 फरवरी तक last date है और हाड गोपी send करने के लिए 24 फरवरी तक last date है return days कोलकाता और राची में आपकी होगी admit card आपका जल्दी ही declare कर दियागा बहुत ज़्यदी है कि इसका exam सो जाता है तो तैयारी शुरू कर दो अगर आप इस job करना चाहते हैं GRSE में तो तो कैसी लगी इस bathroom vacancies का अंदाज आपको जरूर बता है वीडियो इस पर लगी हो like and subscribe करें कुछ doubt and comment करके बता है syllabus की वीडियो चाहिए तो वह भी बता है चलिए मिलते next video में तब तक लेज़े हैं